पिट्टू की मा ये सामान अंदर रख दे हां हां रखती हूं आ गए बाजार से चुप पेटा चुप मैं तेरे लिए खिलोना लाया हूं कार रोते नहीं अच्छा बच्चा है हमारा कार मेरे लिए कुछ नहीं लाये नहीं बेटा तू अब बड़ा हो गया है मैं चलाता हूँ इस कार को आई ये कार तो टूट गई कैसी कार लेके आये हो तूने उसकी कार तोर दी है तूने उसकी कार तोर दी इसके लिए अब नहीं कार ले आना नहीं ले आना नहीं ले आना नहीं फिरी में आती है पैसे लगता है बेटा पैसे पैसे समझ गया मैं भी अब पैसे कमाऊंगा और फिर बड़ी वाली कार लूँगा मैं आज से नया बिजनेस शुरू करता हूँ नौटंकी करता है मेरे सामने नौटंकी करता है मैं अभी जा रहा हूँ नया बिजनेस शुरू करने बिटो, बिटो रुक जाने दे मैं भी देखता हूँ कैसा बिजनेस करता है अंकल, नमस्ते अंकल ये दुकान मुझे दे दो मुझे बिजनेस करना है तेरे बाप की दुकान है जो तुझे दे दू बिजनेस करेगा बिजनेस अंकल दे दो दे दो प्लीज अरे नहीं नहीं अंकल प्लीज अपना बेटा समझ के दे दो मैं भी तो आपका बेटा ही हूँ दे दो, मुझे बिजनेस करना है तुझे बिजनेस करना है? हाँ करना है तो भैस पाल, उसका दूद बेजकर पैसे कमा जा वाँ, मैं भैस पालूंगा और उसका दूद बेजकर बहुत सारे पैसे कमाऊंगा थेंक्यो अंकल थेंक्यू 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 ये भैस किसकी है मेरी है दूध देती है हाँ देती है ये भैस मुझे दे दो मैं इसका दूध बेजकर बिजनेस करूँगा बिजनेस और बहुत सारे पैसे कमाऊँगा दो हजार रुपिये दे और भैस ले जा दो हजार रुपिये? दो हजार कहां से लाऊं? फिरी में दे दू तेरे बाप की भैस है? जब फिरी में दे दू निकल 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 बस भाईया यही पर रोक दो मुझे कुछ सामान लेना है मेरा एक्सिडेंट कर दिया, इसने, मेरा इसने एक्सिडेंट कर दिया, क्या हुआ, क्या हुआ, क्या हुआ, तुने इसका एक्सिडेंट कर दिया, मैंने एक्सिडेंट नहीं किया, जब मैं आया ये इधर खड़ा था, मैं मर रहा हूँ, मुझे इलाज के लिए दो हजार रू दे उसको 2000 रूपिये 2000 रूपिये? जब मैंने एक्सिडेंट किया ही नहीं मैं 2000 रूपिये क्यों दूँ 2000 रूपिये नहीं दे रहा? मैं मर रहा हूँ कोई पुलिस को बुलाओ मैं मर गया ये तो मर गया अभी बुलाता हूँ पुलिस को पुलिस, पुलिस को मत बुलाना, मैं देता हूँ 2000 रुपिये अरे ला ये ले आप जाओ, नहीं तो मेरा दुबारा एक्सिडेंट हो जाएगा भागो, ये बड़ा खतरनाक है अरे, मुझे तो ले जा, मुझे ले जा, रोक, रोक ये लो 2000 रुपिये, अब भैस मेरी चल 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 घर चल घर चल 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 अब मेरी भैस आ गई अब पापा को पता चलेगा, मैं कितना बड़ा बिजनेसमेन हूँ इसका दूद निकाल कर बिजनेस शुरू करता हूँ मेरी प्यारी भैस मुझे अभी 500 किलो दूद दे मेरी प्यारी भैस मुझे दूद दे फिर मैं तुछे टाफी और बिस्कुट खिलाओंगा लगता है मेरी भैस ठख गई है इसलिए दूद नहीं दे रही है समझ गया मेरी भैस, तू ठक गई है थोड़ी देर हमारे बिस्तर में सो जा सो, सो, अराम से सो सो, सो, सो सो गई सो गई बिट्टो, ये भैस को बिस्तर में क्यों सुलाया है किसकी भैस है ये ये मेरी भैस है मैं खरीद कर लाया हूँ मैं इसका दूध बेज कर बिजनेस करूँगा बिजनेस बिजनेस करेगा बिजनेस ऐसे कोई भैस को बिस्तर में सुलाता है ये भैस नहीं है तो क्या है ये मेरा बिजनेस है बिजनेस निकाल इसको बाहर निकाल इसको नहीं, मेरी भैस कही नहीं जाएगी सोने दूसको सो मेरी भैस, आराम से सो बिटा कनपट्ट्टी पर ऐसी मारूँगा पानी नहीं मागेगा तो एसे नहीं मानेगा इस भैस को मैं निकालता हूँ मार दिया बटू के पापा बचाओ भागो, भागो पर दो